नमस्कार, स्वागत है आपका HR71 में। आज मैं मौजूद हूं गांव चंदाखेड़ी, जिला यमुनानगर में, और आज आपको पहली बार जो है खेती से जुड़ी एक वीडियो दिखाने जा रहा हूं कि कैसे एक किसान ने जो है अपने घर पर ही मशरूम की खेती कर रखी है और बहुत अच्छी जो है मशरूम की खेती करके अच्छी एक आमदनी का जरिया बना रखा है घर से ही। मेरे पीछे जो आप देख सकते हैं ये मशरूम हाउस है। चलिए मैं आपको अंदर से दिखाता हूं कि क्या कुछ कैसे कर रखी है। हमारे साथ किसान मोहित जी मौजूद हैं। सर, सबसे पहले स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
चलिए सर, अंदर चल के हम खेती देखते हैं कैसे आपने करेंगे। आइए मेरे साथ, तो लाइट ले आना। तो ये इस वक्त हम अंदर पहुंच चुके हैं। ये है पूरा का पूरा मशरूम हाउस है। आप देख सकते हैं कि वहाँ पर काम करने वाले जो लोग हैं लाइट लगाकर कैसे अंधेरे में जो है पर्टिकुलर कर रहे हैं। और सबसे पहले मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा कि ये जो बकेट्स में, टोकरियों में पड़ी हुई है, ये होती है मशरूम। जिन लोगों को नहीं पता मशरूम ये है, मशरूम जो है इसकी खेती यहाँ पर घर पे की जाती है। ये मशरूम है जो हम घर पे खाते हैं, मार्केट से अवेलेबल होती है। आज मैं आपको ग्राउंड लेवल पे जहाँ से ये पैदावार होती है वहाँ पर पहुँचा हूँ। सर, क्या कुछ कहना चाहते हैं, कैसे आपने ये आइडिया सोचा, घर पे ये कैसे अवेलेबल हो जाती है, पूरी जो है डिस्क्राइब हमें बताइए।
ये दो तरह से बनती है, एक लॉन्ग मेथड से और शॉर्ट मेथड से।
हम्म
ये जो खाद पीछे रखी है बैग में, और हम लेके आते हैं शॉर्ट मेथड ही टनल से तैयार हुई चैम्बर से।
हम्म हम्म हम्म
ये बैग तैयार ऐसे ही होता है, बंद होता है, इसको लेके आते हैं, ठीक है।
आगे आ जा। हम्म
उसके इसकी प्रोसेस होती है इसमें। ये ये देखिए इधर,
आगे आ जाना। हाँ जी,
ये जो आपको दिख रहा है अंदर जाला, शुरू में ये आता है भूस का खाद है, ये तैयार हुआ, सिंपल होता है।
हाँ जी, हाँ जी,
इसके अंदर बीज डाला जाता है और ये फिर उसके बाद सारा जाला इसमें फैल जाता है।
अच्छा जी।
उसके पंद्रह दिन बाद जब ये जाला इसमें पूरे बैग में फैल जाता है, हम इसके ऊपर एक केसिंग करते हैं।
हाँ,
ये है, ये देखिए
आगे लाइट दिखाओ।
यहाँ तक खाद है, उसके ऊपर इतनी परत जो है केसिंग की चढ़ाई जाती है।
हाँ जी,
उससे पंद्रह से बीस दिन बाद इसमें पूरे में ये पिनिंग बन जाती है।
हाँ जी।
तो फिर मतलब टोटल जब स्पोनिंग डे से पैंतीस दिन बाद इसमें मशरूम शुरू हो जाती है।
तो सर ये जैसे हम छोटा छोटा सा देख रहे हैं, ये मशरूम ही उग रही है, ये कब तक जो है मैच्योर होके बड़ी मशरूम कब तक हो जाती है?
हाँ जी, नहीं ये तो जो है अब इनका टाइम पूरा हो चुका है बैग का, ये अपना माल सारा दे चुके हैं।
हाँ जी, अच्छा
अब तो ये वैसे ही है, अभी थोड़ा बहुत निकल रहा है, इनमें से वो निकाल रहे हैं, बाकी उधर है वो आपको बाद में दिखाएंगे।
अच्छा जी। तो सर ये जो बैग है, आपने कितने बैग से शुरुआत की है और जो किसान है कितने बैग से शुरुआत कर सकता है, क्या कुछ इसकी कॉस्ट आती है?
हाँ जी। हाँ, मैंने शुरू में की थी तीन सौ बैग से शुरुआत।
येलो। हम्म
तीन सौ बैग का आप जैसे बैग अवेलेबल है यहाँ पे विद केसिंग,
हम्म
जगाधरी यमुनानगर के आसपास बहुत बड़े हैं सेंटर, इनके जहाँ से मिल जाते हैं ये।
हम्म तो
तो नब्बे रुपये में आपको बैग मिल जाता है विद केसिंग।
अच्छा जी।
हाँ जी, एक बैग।
तो अभी आप कितने बैग्स के साथ, कितनी जो पैदावार आप कितने बैग्स के साथ आप कर रहे हैं जो?
मेरे पास इस टाइम टोटल करीब छः हज़ार के करीब बैग हैं।
अच्छा जी।
हाँ जी।
तो सर किसान जो है किस तरीके से ये जो खेती है आपने किस तरीके से जो आइडिया आपने सोचा, कैसे आपने सोचा कि ये इसके लिए कोई स्टडी वगैरह भी की आपने कि नहीं?
हाँ जी, इसके लिए ट्रेनिंग ली थी मैंने मुरथल से।
हाँ ये चलिए सर थोड़ा इधर से देखते हैं बीच में कैसे आ, और हाँ जी हाँ जी।
हाँ जी। यहाँ से आइए, यहाँ से।
तो आप देख सकते हैं कि ये पूरे के पूरे जो बैग रखे गए हैं इनमें एक दिन में सर ये रात को तैयार, जैसे आपने आज हार्वेस्ट किया है
जैसे ये है, आज हमने हार्वेस्टिंग की इसकी, तो ये है, ये कल तक तोड़ने लायक हो जाएगा।
सर इसकी दिखाइए इधर
और यहाँ पे है नहीं अभी कोई इतना बड़ा साइज, मतलब कल तक ये इतना हो जाएगा, इससे थोड़ा बड़ा ही हो जाएगा और।
जी। अच्छा, ये साइज़ जो है ये कल तक हो जाएगा।
हाँ जी।
जैसे ये छोटा सा है, जैसे मैं अपने कैमरामैन से कहूँ ये छोटा सा देखा देख रहे हैं, तो ये कब तक जो है मेच्योर बड़ा कितना टाइम लगता है इसको?
हाँ जी। हाँ जी। ये परसों तक टूट जाएगा।
मतलब दो दिन तक ये तैयार हो जाता है, दो दिन में तैयार होके बड़ा हो जाता है।
हाँ जी। हाँ जी, डेली तोड़ाई होती है इसमें।
अच्छा, डेली लेबर वगैरह भी आपने लगा रखी होगी।
हाँ जी। हाँ जी, लेबर भी है।
तो इसमें सर बीमारी वगैरह भी हो जाती है, कुछ खर्चा भी नुकसान भी कई बार झेलना पड़ता होगा।
हाँ, बीमारी का भी बहुत खर्चा है, देखिए सामने ही है बीमारी।
अच्छा ओके।
ये ये देखो, ये जो अनशेप मशरूम दिख रही है आपको बीच में, हाँ ये है वेट बबल।
हाँ जी हाँ जी, लाइट लाइट कर इधर। अच्छा
ज़्यादातर ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है इसमें।
अच्छा जी।
ये आज इतना है ना, तो कल ये मशरूम तो इतनी है तो कल तक इतनी होगी, ये कल सुबह तक इतना बड़ा हो जाएगा।
हाँ जी। अच्छा, अगर बीमारी ना हो
हाँ जी, ये जो अंदर मशरूम है ना, वो सारी मशरूम अनशेप में, अनशेप अपने अंदर खींच लेता है सारी की सारी।
वापस कर।
हाँ जी, अंदर नहीं बस बड़ा हो जाएगा ये, सारी मशरूम जो अंदर है बैग में, जो जाला है, जो जान है इसकी, वो अपनी तरफ खींच लेता है।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ जी।
तो सर अगर कोई किसान शुरू करना चाहे तो कितने कम से कम कितनी इन्वेस्टमेंट जो है इस खेती को लेकर करनी पड़ती है? फिर भी
शुरू में अगर कोई शुरू करना चाहे काम को, ये करीब ढाई सौ तीन सौ बैग से शुरुआत कर सकता है, तीस से पैंतीस हज़ार रुपये से।
तो ये आम मतलब कि ठीक है, किसान खेती के लिए आमतौर पर जो किसान मैं देखता है ये मशरूम की खेती नहीं कर पाते, क्या कारण रहता है जो इसकी खेती नहीं कर पाते? ज़्यादा खेती हमारे Bilaspur जोन में नहीं हो पा रही है।
हाँ, कारण तो यही है, एक तो कुछ लोगों को पता भी नहीं है।
हम्म,
अब तो खैर बहुत है, हमारे Bilaspur में भी बहुत हो गया, आसपास गांव में, जहाँ तीसरे चौथे गांव में है ही है कोई ना छोटा मोटा फार्म तो।
हम्म। किसान भाइयों को क्या कहना चाहेंगे इस खेती चलते चलते, क्या उनको मैसेज देना चाहेंगे
किस बार किस वे में?
इस इस खेती को लेकर कि इस, इस खेती को करना चाहिए, इसमें कुछ है या आपका शौक था आपने सिर्फ जस्ट वैसे ही शौक के लिए, इस खेती के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे?
नहीं, शौक नहीं, देखो अगर कोई बेरोजगार है उसके लिए बहुत अच्छी चीज़ है।
हम्म हम्म
हाँ, अगर घर में दो तीन बंदे हैं जो अपना काम कर सकते हैं, मतलब लेबर अगर ना लगाए ज़्यादा, तो उसके लिए तो बहुत फ़ायदेमंद है।
हम्म
छोटा काम करो उसमें बचता ज़्यादा है, बड़ा काम में थोड़ी है, ज़्यादा बड़ा कर लिया तो लेबर की दिक्कत रहती है, लेबर ज़्यादा आती है बस।
हम्म जी बहुत बहुत धन्यवाद।
हाँ जी।
तो ये दोस्तों मैं आपको दिखाया कि किस तरीके से जो आप मशरूम की खेती है अपने घर पर भी कर सकते हैं। Bilaspur चंदाखेड़ी के मोहित जी ने पूरा का पूरा प्लांट जो है आप देख सकते हैं कि ये पूरा का पूरा बैग्स हैं, कम करीबन पाँच छः सौ बैग हैं जिससे इन्होंने खेती स्टार्ट की थी। और आज पहली बार जो है मैंने आपको मशरूम की खेती एक ग्राउंड लेवल पर जितने भी मेरे से तथ्य जो आप लोगों को बताने के हो सके मैंने आपको बताया। और भी अगर ऐसी वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ, और भी ऐसी अपडेट्स लेकर मैं जल्द हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए आप देखते रहिए HR71। जय हिंद, जय भारत।